साथ योट ठगी और दोखागड़ी कॉंग्रेस की रग रग में बसी है 36 गड़ के किसानों से कर्जमाफी का वाइदा किया गया था कितने लोगों का कर्जमाफ हुआ हुआ क्या जड़ा बताईये ने हुआ क्या और दस दिन में करने के लिए कहा तक नहीं कहा था भोट बटोर लिए खेल खतम क्या ऐसे लोगों को माफ करोगे क्या और मुझे बताया गया है कि सिर्फ उन किसानों का थोड़ा बहुत कर्जी माफ किया गया है जिनोंने ग्रामिर बेंकों या सहकारी बेंकों से रोन लिया था उनका क्या हुआ जिनोंने राष्ट्रिय बेंकों से लोन लिया था क्या वो किसान नहीं है क्या उनके सर पर कर्ज नहीं है क्या उसको कर्ज माफी मिलनी चाहिए गा नहीं मिलनी चाहिए और चुनाओ के पहले ये बताया को नहीं आपने यही काम दोखा गड़ी उनको पता है कि एक बार बोट बटल लो कुर्सी छीन लो और फिर जनता जनता के ठिकाने पर और नेता दरबारों में जा करके जिहजूरी करने लग जाते हैं सबसे बड़ी बात उन गरीबों किसानों का क्या हुआ जिनों ने किसी सहुकार से करज लिया या किसी रिस्तिदार से करज लिया है उनका कौन करेगा साथियों करज माफि के नाम पर बिचौनियों का पेट भरने का काम करने वाली कॉंग्रेस के यही तौर तरीके है ये दस वर्थ बाद हर दस वर्थ के बाद चुनाव सामने दिखता है तो किसानों के करज माफी का पटारा खोल करके आ जाते है पहले 2009 का चुनाव जितने के लिए करज माफी का खेल लेके आये थे अब 2019 में लेकर के आये है लेकिन इनकी करज माफी का सत यही है कि बिचोनियों का भला होता है और किसान फिर से करज के बोच्टले दब जाता है साथ कि अगर बहुत इमानदारी से करज माफी की जाए तो भी देश में आपके गाउं में भी सो में से 20, 25 या 30 किसानों को ही इसका लाब मिल पाता है अभी ये जो कर रहे हैं उसमें तो इससे भी कम मिलने वाला है बाकी के किसान क्या खेटी नहीं करते क्योंकि वो और ज्यादा गरीब है इसके लिए उन्हें छोड़ दिया जाना चाहिए जी नहीं ये भेद्वाव का रास्ता मोदी को मंजूर नहीं है इसलिए ही बाजपा सरकार इस बजेट में पी-एम किसान सम्मान निदी योजना लेकर के आई है इसके तहर किसान को साल में छे हजार रुपिये सीधे उसके बैंक खाते में ट्रांस्पर किये जाएंगे कोई बिचोलिया नहीं कोई दलाली नहीं कुछ नहीं इससे 36 गड़ समेट देज बर के करीब 12 करोड ऐसे किसान परिवारों को लाब होगा जिनके पास पाँट एकर या उससे कम जमीन है इसका मतलब 37 गड़ के गावों में सो में से करीब करीब 90 से भी जादा किसानों को मोदी की इस योजना का लाब मिलेगा सो में से 90 साध्यो पियाम किसान सम्मान निदी योजना कर्ज माफी की तरह सिरफ दज साल में एक बार आती नहीं है लेकिन मोदी ने जो योजना लाई है वो हर साल किसानों का फाइदा करेगी कॉंग्रेस की कर्ज माफी योजना से दज साल में एक बार पच्चास हजार करोड रुपिया ये इने इने किसानों के पास जाते थे मोदी की जो योजना है वो किसान सम्मान योजना के तहर अभी का अगर मैं हिसाब लगाओं तो अगले दस साल में साड़े साथ लाख करोड रुपिया कहां पच्चास जार और कहां साड़े साथ लाख करोड रुपिया किसानों के खाते में बैंक में जमा होने वाले है आप मुझे पताईए इससे किसानों का लाप होगा अगनी होगा कर्द करने की मजबूरी से बहार आएगा अगनी आएगा फसल पक्के समा उसको जो ज़रूरी चीजे हैं वो ले पाएगा अगने ले पाएगा सोचिए ये देश के ग्रामिन अर्थ ववस्ता कि कितनी मड़ी मदद होने जा रही है